हाँ, टाइप्स ऑफ रिएक्शन की अगर डिस्कशन करें तो टाइप्स ऑफ रिएक्शन में बेसिकली हम लोग uh, ये डिस्कस करेंगे, आपके बारे में बताएंगे आज थोड़ा सा एस एन वन एस एन टू के बारे में। आज आपको और एक अच्छा सा नॉलेज बढ़ेगा, लेकिन फिर भी उस पर जाने से पहले हम लोग uh, बात करते हैं टाइप्स ऑफ रिएक्शन जो केमिस्ट्री में है वो है Elementary Reaction और Complex reaction. ये लिख लो आप, लिख लिया जब मुझे बता देना जब लिख जाओ तो आप, है ना, चैट ओपन है। टाइप्स ऑफ रिएक्शन जो है ना उसमें लिखो Elementary Reaction और Complex reaction, ये लिख लो आप। डन हो गया। उसके बाद आप क्या करो, उसके बाद आप ये लिखो Elementary Reaction लिखो आप, Elementary Reaction है ना। Elementary Reaction जो होती है वो सिंगल स्टेप रिएक्शन होती है। Elementary Reaction के ब्रैकेट में आप लिख सकते हो सिंगल स्टेप रिएक्शन, है ना, ये सिंगल स्टेप रिएक्शन के लिख सकते हो। तो पहला पॉइंट क्या लिखा हुआ है देखो आप, है ना, ये आपके रेजोनेंस के ही मेरे ख्याल से सीट में भी होगा, नोट्स उसी के ही हैं, है ना। और पहला पॉइंट क्या लिखा है लिखो, पढ़ो, these reaction take place in a single step without forming any intermediate, लिखो आप, है ना, यस लाइक एस एन टू, बिल्कुल बिल्कुल सही है, है ना आदित्य, है ना। इसका एग्जाम्पल कौन सा हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा एस एन टू मैकेनिज्म, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, है ना, एस एन टू मैकेनिज्म जो है ना इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। क्लियर हो गया। This reaction take place in a single step without forming any intermediate, किसी भी इंटरमीडिएट को बनाए तो एक ही स्टेप में हो जाती है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, रिएक्टेंट होगा, जैसे यहाँ पे डायग्राम जो बना हुआ है, डायग्राम भी बना लीजिए, है ना। ये ई आर है, आपको याद है ई आर क्या था, average energy level of reactant, ये क्या है, ई पी है, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, ट्रांजिशन स्टेट हो जाएगा। तो सिंपल एक, एक इनके लिए हमेशा एक ऐसा बना करेगा कि ये एक रिएक्टेंट लेवल से ऊपर गए और उसके बाद प्रोडक्ट पे आ गए ऐसे करके। तो यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, ये रिएक्टेंट होगा और ये प्रोडक्ट होगा। तो कोई भी आ, बिल्कुल, और आ, क्योंकि आपने एस एन टू मैकेनिज्म पढ़ ली है तो एस एन टू मैकेनिज्म कैसी होती है, सिंगल स्टेप मैकेनिज्म होती है। एस एन टू को क्या बोलते हैं, एस एन टू को बोलते हैं, क्या बोलते हैं बोलो, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, बाईमोलिकुलर है ना, है ना, बाईमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बोलते हैं। तो यहाँ पे जो टू है, टू है जो मॉलिकुलरिटी बता रहा है ना, अभी इस पे भी डिस्कशन अपन करेंगे। अब अब ये वाला पॉइंट पढ़ो, क्या लिखा है इसमें, क्या लिखा है पढ़ो। For elementary reaction we can define molecularity. Elementary reaction के लिए हम लोग मॉलिकुलरिटी डिफाइन कर सकते हैं। The reaction which is for which is equal to, यहाँ से स्टेटमेंट अलग है, which is equal to the number of molecules which make transition state और activated complex because of collisions in proper orientation and with sufficient energy, है ना, इस तरीके से। हाँ यहाँ पे RDS जैसा कुछ भी नहीं आदित्य, है ना आदित्य, यहाँ पे RDS जैसा नहीं है। सर प्रोडक्ट वाला साइड नीचे होता होता होगा क्या? नहीं, जरूरी नहीं है। एक में जो पहला डायग्राम बना हुआ है प्रिंट आउट में, उसमें प्रोडक्ट वाला ऊपर है, मैंने जो बनाया वो नीचे बनाया, तो एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक के हिसाब से वो दोनों हो जाएगा। हाँ, तो आपको ये दोनों पॉइंट लिखने हैं, ये पूरा पॉइंट, ये पूरा पॉइंट लिख लो, ये पूरा पॉइंट लिखो, डायग्राम बनाओ बाकायदा, और उसके बाद ये सेकंड पॉइंट लिखो, लिखो पूरा सेकंड, पूरा ही लिखना है, जितना इस समय मैंने अंडरलाइन कर रखा है इस पेज पर वो सारा लिखना है, ठीक है। ट्रांजिशन स्टेट और इंटर ट्रांजिशन स्टेट जो है ना वो हाइपोथेटिकल स्पीसीज है, और इंटरमीडिएट जो है ना वो इंटरमीडिएट तो जो है ना वो रियल है, मतलब वो शॉर्ट लिव्ड कंपाउंड माने जाते हैं, वो होते हैं, है ना। ट्रांजिशन स्टेट का अपना एक्चुअल एग्जिस्टेंस नहीं है। ट्रांजिशन स्टेट का अपना, एक मिनट देना मुझे, ट्रांजिशन स्टेट का अपना, तो आप ये सेकंड पॉइंट करो, सेकंड पॉइंट लिखो, है ना, सेकंड पॉइंट लिखो आप लोग, है ना। तो सेकंड पॉइंट जो होगा वो लिख लो आप लोग, है ना। सेकंड पॉइंट कंप्लीट कर लिया सब लोगों ने, है ना। भावेश, बात समझ में आ रही है ना? मैंने पिछले क्लास में भी बताया काफी कुछ, आ, काफी कुछ रिएक्शन, रिएक्शन इंटरमीडिएट के बारे में, और इसके बारे में बता चुका हूं आपको, है ना। अब बारी है, अब यहाँ पे बारी है कि मॉलिक्यूलरिटी के बारे में बात की जाए, है ना। सेकंड पॉइंट हो गया। मॉलिक्यूलरिटी क्या है बेसिकली वो आप समझो पहली बात। अगर कोई आपसे कोई पूछता है मॉलिक्यूलरिटी क्या है, तो समटाइम स्टूडेंट केवल ये बोलते हैं जो कोफिशिएंट से रिलेटेड होते हैं, है ना। हाँ, ट्रांजिशन स्टेट सभी रिएक्शन में होता है, इंटरमीडिएट का सभी रिएक्शन में बनना जरूरी नहीं है, है ना।
Number of reactant and slow step, यहाँ स्लो स्टेप है ही नहीं Devesh, Devesh single step reaction में कोई स्लो स्टेप कहाँ से आएगा, है ना देवेश, है ना। तो सिंगल स्टेप रिएक्शन में number of reactant forming transition state, ये बात सही आ जाती है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है ना, पढ़ो ना, which is equal to the number of molecules which make transition state. देखो ना आप, ये लिखा है ना यहाँ पे, because of the collision in the proper orientation sufficient amount of energy. मतलब कुल मिला के यही है कि ये जो मैं लिखा है यहाँ पे, ये जो लिखा हुआ है वो पार्टिकल्स है ना, वो नंबर ऑफ पार्टिकल जिनके कोलिजन से क्या बन पा रहा है, जिनके कोलिजन से इफेक्टिव, इफेक्टिव कोलिजन बन पा रहा है। मॉलिक्यूलरिटी अलग से डिटेल में पढ़ाएंगे क्या? नहीं पढ़ाएंगे, यहीं पे, यहीं पे खत्म हो जाएगा मॉलिक्यूलरिटी, है ना। मॉलिक्यूलरिटी यहीं पे कंप्लीट डिटेल में हो जाएगा, ज्यादा जरूरत नहीं है इससे ज्यादा, है ना। तो मैं ये कह रहा था कि इफेक्टिव कोलिजन जो होगा, इफेक्टिव कोलिजन जो होगा बनाने वाले जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स होंगे उनकी संख्या ही क्या कहलाती है, मॉलिक्यूलरिटी कहलाती है। समझ में आ गया सबको? इफेक्टिव कोलिजन्स बनाने वाले पार्टिकल की संख्या ही, पॉइंट टू ही एक्सप्लेन कर रहा हूं सौरभ, है ना, ठीक है ना, पॉइंट टू ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ। पॉइंट टू में क्या लिखा है, for for elementary reaction we can define molecularity. Elementary reaction के लिए हम लोग मॉलिक्यूलरिटी डिफाइन कर सकते हैं, और वो क्या है, which is equal to the number of number of molecules which make transition state और activated complex because of collision in the proper orientation with the sufficient amount of energy. तो प्रॉपर ओरिएंटेशन पर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी से जो कोलिजन होते हैं उनका क्या नाम होता है, क्या बोलते हैं उनको? हाँ, उनको बोलते हैं इफेक्टिव कोलिजन, बोलते हैं ना, उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं इफेक्टिव कोलिजन। तो इफेक्टिव कोलिजन बनाने वाले पार्टिकल्स का जो नंबर होता है वही नंबर क्या कहलाता है, इफेक्टिव कोलिजन बनाने वाले पार्टिकल्स का जो नंबर होता है वही नंबर क्या कहलाता है, वही नंबर ट्रांजिशन स्टेट कहलाता है, मॉलिक्यूलरिटी, सॉरी मॉलिक्यूलरिटी कहलाती है। अब ये क्या कह रहे हैं, molecularity will be always will be a natural number हो गई, ऑब्वियस सी बात है, या तो वन होगा या टू होगा या थ्री होगा। क्यों? क्योंकि या तो एक पार्टिकल पहुंचेगा, है ना, like unimolecular one molecule get excited just like radioactivity, है ना। बाईमोलिकुलर में दो पार्टिकल एक साथ पहुंचेंगे। बाईमोलिकुलर का एग्जाम्पल दोगे, बाईमोलिकुलर का एग्जाम्पल दोगे, अभी पढ़ा तुम लोगों ने, बाईमोलिकुलर का एग्जाम्पल दोगे, कौन सा? यस, बाईमोलिकुलर का एग्जाम्पल कौन सा है? एस एन टू है। और यूनिमोलिकुलर का, यूनिमोलिकुलर का बोलो, हाँ, वहां पे एस एन वन है। केवल अल्काइल हैलाइड को ही पहुंचना होता है ट्रांजिशन स्टेट पर, होता है नहीं होता है, है ना, उस तरीके से। और ट्राईमोलिकुलर का एग्जाम्पल भी होंगे आपके पास, है ना, ट्राईमोलिकुलर के एग्जाम्पल भी हो सकते हैं ना, ठीक है। तो ये ये समझ में आ गया, इसमें कोई समस्या नहीं है, है ना, ओके। नाउ आगे बढ़ते हैं इसमें और देखते हैं इसको और आगे थोड़ा सा। और इसमें आप देखो कि ये जो नेक्स्ट सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट कर लिया आप लोगों ने, थर्ड पॉइंट, ये पहला पॉइंट था, ये दूसरा पॉइंट था और ये तीसरा पॉइंट है, ठीक है। चौथा पॉइंट कर लो। चौथा पॉइंट में क्या लिखा है, मॉलिक्यूलरिटी, पढ़ो आप पहले इसको फिर लिख लीजिएगा। Molecularity less than equal to three, molecularity हमेशा कम, मतलब तीन या तीन से कम ही होती है, इससे ज्यादा होती नहीं है, ध्यान रखिएगा। मॉलिक्यूलरिटी तीन या तीन से ज्यादा नहीं होती है, because the probability of simultaneous collision between four or more molecules in a proper orientation is very low. तो चार पार्टिकल एक साथ एक ही ओरिएंटेशन पे आ जाए ट्रांजिशन स्टेट पर, है ना, एक तो एनर्जी भी ज्यादा होगा, है ना, इस तरीके से हो जाएगा। एस एन थ्री वगैरह नहीं होता होगा, जरूरत नहीं है, है ना, एस एन टू ही से हो जाएगा एक, क्योंकि तीन का पार्टिकल का एक साथ आना जरूरत नहीं है वहां पे कुछ, है ना। ट्राईमोलिकुलर का एग्जाम्पल हम लोग तो कोई पढ़ाते नहीं है, लेकिन आपके उसमें होगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, आई थिंक कैनिजारो या कुछ इस तरीके से होता है, एक रिएक्शन होती है जो पढ़ाई जाती है आपको, वही होगा, ठीक है, इस तरीके से। एग्जाम्पल तो ज्यादा हम लोग पढ़ाते नहीं है इस पे, ना। रियल एग्जाम्पल तो ट्राईमोलिकुलर का आप रियल एग्जाम्पल ऐसे कर लो, वो बताया था ईस्टर का, ईस्टर का एग्जाम्पल कर लो, और क्या है, ईस्टर वाला, ईस्टर की हाइड्रोलिसिस पढ़ाई थी नहीं पढ़ाई थी, पहले अपन ने ट्राई, पहले उसको ट्राईमोलिकुलर बनाया, फिर अपन ने उसको क्या बनाया था, है ना, उसके बाद ये बना लिया था बाईमोलिकुलर, फिर अपने सिंगल पे पहुंच गया था एस्ट्रिफिकेशन में। हाँ, नाउ नेक्स्ट, तो ये ये समझ में आ गया, थर्ड फोर्थ पॉइंट समझ में आ गया सब लोगों को, फोर्थ पॉइंट समझ में आ गया। फोर्थ पॉइंट में किसी कोई डाउट है? कोई दिक्कत नहीं है ना किसी को भी। ओके, लास्ट पॉइंट जो है ना, फिफ्थ पॉइंट है, ये मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं, आज मैं फिर से बोलूंगा इसके बारे में, है ना। तो मैं ये कह रहा था कि मैं कौन कह रहा फिर से बता दो, फोर्थ पॉइंट, मॉलिक्यूलरिटी जो है ना लेस देन थ्री होनी चाहिए। मॉलिक्यूलरिटी की जो वैल्यू है, मॉलिक्यूलरिटी जो होगा वो less than equal to three होता है। क्यों होता है less than equal to three? Because तीन या तीन से ज्यादा पार्टिकल ऊपर पहुंच पाना, उनकी प्रोबेबिलिटी कम हो पाती है। यहाँ पे जो ट्रांजिशन स्टेट जो बनती है, यहाँ पे बनेगी ट्रांजिशन स्टेट, यहाँ पे तीन particle A one, A two, A three, इन सब की एनर्जी भी ज्यादा है, इनको एक प्रॉपर ओरिएंटेशन में हो जाएगा, है ना, इस तरीके से, है ना, इस तरीके से रहेगा। ओके, तो ये रहता है। इवन ऐसा नहीं है मॉलिक्यूलरिटी तो फोर भी आ जाती है, ऑर्डर भी फोर आ जाता है, ऐसे करके है, मतलब कुछ एग्जाम्पल है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक एग्जाम्पल है, मुझे याद नहीं आ रहा है अभी, है ना, एक एग्जाम्पल पढ़ाया जाता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, हो सकता बताया गया भी हो, बताया भी गया हो तुम लोगों को, या तो फिर अगले क्लास में बता दूंगा देख के, है ना। फॉर इसमें क्या है, लिखो, for elementary reaction there is only single step and it is going to be the rate determining step. So order of elementary reaction is its molecularity. ये समझ में आया? For elementary reaction there is only single step and hence it is going to be rate determining step.
So order of an elementary reaction is its molecularity, है ना। यहाँ पे मैंने बताया था, आपको याद है, मैंने जब मैं शुरुआत में पढ़ा रहा था पहले शायद पहले या दूसरे लेक्चर में ही मैंने आपको बताया था कि जो Elementary Reaction होती है वो law of mass action follow करती है, और उसका जो कोफिशिएंट होता है वही क्या बन जाता है, ऑर्डर बन जाता है, है ना। कोफिशिएंट जो होगा वो क्या बन जाएगा, वो ऑर्डर बन जाता है ना। कोफिशिएंट जो होते हैं वो क्या बन जाता है, वो ऑर्डर बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है पढ़ो, यहाँ पे लिखा है कि order of elementary reaction with respect to reactant is equal to stoichiometric coefficient of the reactant. आ रहा बताया था। तो जो ऑर्डर होता है Elementary Reaction का वो बेसिकली उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट के बराबर ही हो जाता है। तो जैसे मैंने बताया था कि मान लो ये टू ए प्लस बी करके कोई अगर मान लो प्रोडक्ट है इस तरीके से, और इसका रेट अगर ये दिया गया आर बराबर के टाइम्स ऑफ ए की पावर टू और बी की पावर वन, तो ऑर्डर अगर कोफिशिएंट के बराबर आ रहा है तो फिर वो Elementary Reaction हो सकती है, हो सकती है, है ना। हाँ, इसके बारे में भी बात करते हैं Aditya, S N one S N two के बारे में अभी बात करते हैं। अभी आपका फिफ्टी परसेंट नॉलेज हुआ है, इसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं। Elementary Reaction में कोई डाउट है? पांच पॉइंट मैंने बताए हैं, पांचों पॉइंट आपने कंप्लीट कर लिए, लिख लिए ना कॉपी में, लिख लो पहले कॉपी में, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, है ना। पांचों पॉइंट आप लिख लो। How to recognise it as elementary reaction पता चल जाएगा आपको, क्वेश्चंस में या तो लिखा जाता है कि ये Elementary Reaction है, या फिर कोफिशिएंट जो होंगे वो ऑर्डर के बराबर हो जाएंगे, है ना। कैसे पता चला? क्योंकि सिंगल स्टेप है, तो सिंगल स्टेप के लिए हमने एक रूल बना रखा है अंशुल, है ना, कि आ, आ, सिंगल स्टेप के लिए हमने जो हमने जो रूल बना रखा है कि हम उसका जब रेट लॉ लिखेंगे तो जो उसका जो कोफिशिएंट होगा उसी को पावर में लगा देंगे, है ना। ये रूल बना हुआ है, हाँ ये रूल बना हुआ है, ठीक है अंशुल, है ना। ये रूल बना रखा है सिंगल स्टेप के लिए, मल्टी स्टेप में नहीं बना रखा है ना। देखो अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग, मेरे ख्याल सबका नोट हो गया होगा। चलिए अब आते हैं मल्टी स्टेप रिएक्शन में, Complex reaction की बात हो रही है। यूनिमोलिकुलर में आपने जो एस एन वन लिखा है वो तो Elementary नहीं है ना। हाँ वो मैं बताता हूँ आपको श्रेया, मैं आपको आपने जो मैंने यूनिमोलिकुलर में जो एस एन वन लिखा है वो मैं आपको बताता हूँ क्या है वो, है ना, बताता हूँ अभी। आप इसको पढ़ लो तो आपका नॉलेज कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम लोग डिस्कशन में ले आएंगे, है ना। देखो आप इसमें तो Complex reaction जो है ना वो क्या होगा, Complex reaction, Complex reaction मतलब Complex reaction में लास्ट लाइन रुक रह गया क्या, लास्ट लाइन रह गया क्या, एक मिनट रुको, देख लो, यहां तक लिख लेना, यहां तक केवल इधर तक ये लिख लो, हो जाए तो बता देना, है ना।
अगर आप रिएक्शन को दो से मल्टीप्लाई कर दोगे, है ना, तो क्या होगा कि जो कोफिशिएंट है वो बदल जाएंगे। अब उसे अगर आप Elementary करते हो, सुनो मेरी बात, जैसे मान लो जो लास्ट एग्जांपल है उसको बताता हूं अभी उसके बारे में ना, अभी बताता हूँ, है ना, Elementary इसके लास्ट एग्जांपल में ऑर्डर जीरो क्या सब बताता हूँ, बता रहा हूँ, है ना, ठीक है, नोट हो गया। देखो पहले आप इसको पढ़ लो, है ना, इसको पढ़ लो, फिर बताते हैं उसके बारे में बात करते हैं। पहले आप इसको पढ़ लो, Elementary कॉम्प्लेक्स को पढ़ लो, दोनों पढ़ लो, है ना, दोनों पढ़ लो, फिर उसके बाद हम लोग डिस्कशन कर लेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा, है ना। दोनों जब पढ़ लेंगे ना, कॉम्प्लेक्स और Elementary दोनों पढ़ लेंगे ना, तो फिर आप जब आप अपने डाउट्स पूछोगे तो ज्यादा सही रहेगा। तो अभी मैं डाउट ना लेके आपको पहले पढ़ाता हूँ, डाउट्स मैंने देख लिए आप लोगों के जो आपने लिखे हैं, है ना, वो मैं डिस्कस करता हूँ। तो Complex reaction के ब्रैकेट में लिखो मल्टी स्टेप रिएक्शन। अब हम लोग एक से ज्यादा स्टेप की रिएक्शन को पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि आपकी एस एन वन मैकेनिज्म कितने है ना, क्या होती है, मल्टी स्टेप होती है नहीं होती है, और एस एन टू मैकेनिज्म कैसी होती है, सिंगल स्टेप होती है, है ना, ठीक है। तो अब हम लोग थोड़ा सा एस एन वन के बारे में बात करेंगे, है ना। क्या लिखा है, पहला पॉइंट पढ़िए और नोट भी करिए, पहला पॉइंट पढ़िए और नोट भी करिए। क्या लिखा है फर्स्ट पॉइंट में, क्या लिखा है, reaction which proceed in more more than two step, two और टू से ज्यादा, है ना, मोर देन टू और, है ना, टू स्टेप से ज्यादा, मोर देन टू स्टेप से ज्यादा होगा, और हैविंग सम मैकेनिज्म, और कोई मैकेनिज्म होगी, है ना। मैकेनिज्म क्या कहलाती है, मैकेनिज्म कहलाती है sequence of elementary reaction in which any complex reaction proceed, है ना, ठीक है, बात समझ में आई। ये लिखा है जो ब्रैकेट में सीक्वेंस ऑफ Elementary Reaction. क्या हम ये बोल सकते हैं, क्या हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारा मैकेनिज्म है, है ना, आ, क्या हम ये बोल सकते हैं कि जो जो हमारा मैकेनिज्म है, मैकेनिज्म जो है ना वो कलेक्शन ऑफ Elementary रिएक्शंस होता है। सिंगल सिंगल स्टेप की कई सारी रिएक्शंस होती हैं और उनको जोड़कर क्या होता है, एक मल्टी स्टेप रिएक्शन बनती है, है ना, उनको जोड़कर एक मल्टी स्टेप रिएक्शन बनती है। क्या लगता है आपको, ठीक है ये सब, है ना, तो वैसे ही है। तो सिंगल स्टेप या यूं कहें Elementary Reaction का जो कलेक्शन है, है ना, कई सारे कई सारे जो मल्टी स्टेप कैसे बनेगा, सिंगल स्टेप के कलेक्शन से बनेगा, step one, step two, step three, step four. तो जो step one, step two, step three, step four में जो रिएक्शंस लिखोगे वो सारी सिंगल स्टेप होंगी, वो सारी Elementary होंगी, उन सब में ट्रांजिशन स्टेट बनेगा, है ना, ठीक है, इस तरीके से। तो यही हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे क्या हो रहा है कि आ, आ, जो ये होती फॉर द कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है ना, इस तरीके से। इसमें क्या होता है ट्रांजिशन स्टेट में, यहाँ पे जो मल्टी स्टेप रिएक्शन होती है, हाँ एक बार आप लिख लो, नोट कर लो, फिर मैं बाद में समझा दूंगा। हाँ नोट कर लो, पहला पॉइंट लिख, नोट कर लो, पहला पॉइंट नोट कर लो, है ना।
तो मल्टी स्टेप रिएक्शन में क्या होगा, मल्टी स्टेप रिएक्शन में जो होगा वो क्या करेगा, मल्टी स्टेप रिएक्शन में क्या होगा, जैसे आप एस एन वन मैकेनिज्म की बात करते हैं, है ना, इसमें जगह है क्या, लास्ट में। तो अगर हम एस एन वन रिएक्शन की बात करें तो एस एन वन रिएक्शन में क्या होगा, एस एन वन रिएक्शन में जो हमारा थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड होगा, तो थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड क्या होगा, ये आपका जो पोलर सॉल्वेंट होगा, है ना, कोई पोलर सॉल्वेंट आप ले लीजिए, वाटर वगैरह ले लीजिए, है ना, वो इसके ऊपर क्या क्रिएट करेगा, डाइपोल क्रिएट करेगा। उस डाइपोल से ये वाटर पार्टिकल इसको सराउंड करके क्या करेंगे, इसको इजेक्ट करेंगे, है ना। तो ये आपका स्टेप वन हो गया, है ना। तो इसको वाटर पार्टिकल इसको, है ना, एक मिनट को साउंड सेटिंग चेंज हो रही है क्या? साउंड सेटिंग तो सही है यार, अभी साउंड सेटिंग तो सही है, है ना। तो ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा आपका, ये बनाएगा कार्बोकेटायन बनाएगा, थ्री डिग्री कार्बोकेटायन बनेगा नहीं बनेगा बोलो, है ना, इस तरीके से बनेगा। तो ये आपका क्या बनेगा, ये आपका बनेगा इंटरमीडिएट, और ये स्टेबलाइज करेगा अपने आप को हाइपर कॉन्जुगेशन वगैरह से। अगर टू डिग्री होगा तो कभी कभी थ्री डिग्री मानने के भी चांसेस, है ना, बनते हैं, थ्री डिग्री बन जाने के चांसेस, या वो ये सारा रिंग एक्सपेंशन जो था, रिंग कॉन्ट्रैक्शन जो था, वो सब करता है, है ना। यहाँ पे कार्बोकेटायन का रीअरेंजमेंट आपने पढ़ा होगा, है ना, वो सारी चीजें आपको आती होंगी, कहीं ना कहीं पढ़ाई गई होंगी, तो वो सब यहाँ पर होगा। तो इस वाले स्टेप में क्या होगा, इस वाले स्टेप को आपको ड्रॉ कैसे करोगे अपनी कॉपी पे, अगर आपको Chemical Kinetics के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो स्टेप वन है इसको अगर आपको डी अरेंज, अगर आपको इसको स्टेप को ड्रॉ करना पड़े, तो आपका जो आपका जो अल्काइल हैलाइड था, समझे मेरी बात, C S three whole thrice C X जो था अल्काइल हैलाइड, वो यहाँ पे था, ठीक है ना। अब ये जाएगा ऊपर, तो इसका जो सी एक्स बॉन्ड है ना, सी एक्स बॉन्ड टूटना चालू करेगा, ऐसे होगा, ब्रेक होगा ना, यहाँ एनर्जी आप सप्लाई करोगे, हीट सप्लाई होगी ना, ये निकालेगा तो ऊपर जाएगा ऐसे ट्रांसफर स्टेट पे, यहाँ पे पहुंचेगा। यहाँ पे जब पहुंचेगा तो ये आपका जो सी एक्स बॉन्ड है वो ऑलमोस्ट क्या हो रहा होगा, ब्रेक हो रहा होगा 99%। फिर क्या होगा, फिर इंटर वो जो यहाँ पे क्या होगा, कार्बोकैटायन जो बनेगा, कार्बोकैटायन वो अपने आप को स्टेबलाइज करके नीचे आएगा ऐसे करके, इसीलिए इंटरमीडिएट वाली स्टेट जो होगी वो ये वाली होगी, अब इंटरमीडिएट पे जब दोबारा नेक्स्ट स्टेप पे क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा जाके, है ना, वैसे वाटर वगैरह अटैक करेगा जाके एज ए न्यूक्लियोफाइल, जब वो अटैक करेगा इसके ऊपर में, तो ये इंटरमीडिएट, उसके बाद फिर एक ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, है ना। ट्रांजिशन स्टेट बनने के बाद फिर आपका फाइनल क्या बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा। आ रहा है बात समझ में? तो इस तरीके से दो ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, अगर एक इंटरमीडिएट बनेगा तो दो ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, गारंटी है, यस नो, मिनिमम दो तो बनेंगे बनेंगे, है ना, ठीक है। एक इंटरमीडिएट बनेगा तो ऑब्वियस सी बात है दो ट्रांजिशन स्टेट तो मिनिमम बनने वाली है। अब आप देखो तो इस लेवल से, रिएक्टेंट के लेवल से अगर आप देखो तो एक तो एक्टिवेशन एनर्जी ये वाली है ई ए वन, है ना, एक एक्टिवेशन एनर्जी कौन सी है, ये वाली है, ठीक है, तो ई ए टू, तो ये स्टेप वन वाली है और ये स्टेप टू वाली है। ज्यादा कौन सी है, ज्यादा कौन सी है, हाँ वन वाली ज्यादा है। तो स्लो स्टेप कौन सा हो जाएगा, स्लो कौन सा चलेगा, स्लो कौन सा चलेगा, फर्स्ट स्टेप स्लो चलेगा, तो यही क्या माना जाएगा, यही क्या माना जाएगा, RDS माना जाएगा। इसी को अपन RDS बोल लेंगे। तो RDS देखने का तरीका समझ में आ गया तुम लोगों को? कल की क्लास अगर की है तो समझ में आ गया होगा, है ना। RDS, RDS कैसे प्रेडिक्ट करोगे, कैसे पता, कैसे प्रेडिक्ट करोगे RDS, जिसकी एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी, है ना। RDS स्टेप की एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगी, तो कभी भी गलती से भी, गलती से भी ऐसे मत बना देना कि ये वाला स्टेप नीचे और ऊपर ये बना दिया ऐसे करके, तो चक्कर पड़ जाएगा। अगर ऐसे बना दिया तो फिर क्या होगा, फिर सेकंड स्टेप क्या हो जाएगा, हाँ फिर सेकंड स्टेप क्या हो जाएगा, वो RDS बन जाएगा। तो डायग्राम बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। ये जो टॉप मोस्ट पोजीशन है वो हमेशा क्या होंगे, है ना, टॉप मोस्ट पोजीशन क्या होंगे। एक एक क्वेश्चन है उसका ट्रांस, इस, इस जिस जो चीज़ें मैं समझा रहा हूँ ना वो आ, क्योंकि अभी मेरे मेरे कांटेक्ट में सभी इंस्टीट्यूट के बच्चे आए थे, तो इसलिए क्या है कि मैंने देखा वाइब्रेंट की सीट में भी है आ, वो क्वेश्चन, वो एलन की सीट में भी है और वो रेजोनेंस की सीट में भी है एक क्वेश्चन। तो वो क्वेश्चन है जिसमें ये डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, तो वो जब तक आपको क्लियरिटी नहीं आएगा तब तक नहीं होगा, है ना। हाँ एक ट्रांजिशन स्टेट होगा ना, हाँ बता रहा हूँ अभी, इसके बाद श्रेया आपका डाउट बताता हूँ, है ना। श्रेया एक मिनट आपका बात, कार्बो सर कार्बोकैटायन है या इंटरमीडिएट, कार्बोकैटायन ट्रांजिशन स्टेट है या इन, नहीं, carbocation is not a not a carbocation जो है ना वो इंटरमीडिएट है। ट्रांजिशन स्टेट पे क्या होगा, ट्रांजिशन स्टेट पे ये वाली सिचुएशन आएगी, ये वाली मैं फिर से बना के दिखाता हूँ इसका। ट्रांजिशन स्टेट जो बनेगा, किसका ट्रांजिशन स्टेट जो बनेगा, एस एन वन मैकेनिज्म का जो ट्रांजिशन स्टेट बनेगा स्टेप वन का, वो मैं आपको समझाता हूँ। स्टेप वन का जो ट्रांजिशन स्टेट बनेगा, वो वाटर पार्टिकल क्या करता है पता होगा मुझे? वाटर पार्टिकल जो सॉल्वेंट होता है वो क्या करता है? पोलर सॉल्वेंट क्यों लेते हो आप लोग? पोलर सॉल्वेंट क्यों लेते हो? हम्म? पोलर सॉल्वेंट क्यों लेते हो? पोलर सॉल्वेंट क्या करेगा, अपने डाइपोल की वजह से, अपने डाइपोल की वजह से इसको सराउंड करेगा, हम्म, मदद करता है। डाइपोल की वजह से क्या करता है, इसको सराउंड करता है। सराउंड करके इसको क्या करेगा, निकालेगा बाहर, है ना, इस तरीके से इसको भी सराउंड करेगा। तो इन क्या करेगा, इस वाले बॉन्ड को क्या करेगा, इस वाले सी, अ, कार्बन और हेलो, हेलोजन वाले बॉन्ड को क्या, हाँ सॉल्वोलिसिस है, तो सॉल्वोलिसिस तो है, लेकिन एक्चुअली मेन रोल तो उसका क्या है, वाटर पार्टिकल का। वाटर पार्टिकल ही रिस्पॉन्सिबल है हैलाइड आयन को क्या करने के लिए, अलग करने, क्लीवेज करने के लिए। तो ये जो बॉन्ड आपको एक्चुअल बॉन्ड दिख रहा है, ये अभी ये शुरुआत में दिखेगा, लेकिन जैसे जब ये ट्रांजिशन स्टेट पे पहुंचेगा ना, तो सिचुएशन पता क्या होगी, सिचुएशन ट्रांजिशन स्टेट पे ऐसी होगी, ये है, this is the transition state. Feel आया क्या? क्या कार्बोकैटायन बन चुका है क्या? हाँ नहीं बना है ना। हाँ जब कार्बोकैटायन बनेगा तो वो क्या होगा, कार्बोकैटायन जैसे ही बनेगा उसमें हाइपर कॉन्जुगेशन बन रहा है, बना नहीं है। जब बन रहा है तो ट्रांजिशन स्टेट पर है, जब बन चुका है तो कहां पर हो जाएगा, बन चुका हो तो एनर्जी लेवल क्या हो जाएगा उसका, हाँ बन चुका है तो उसका एनर्जी लेवल क्या हो जाएगा बोलो, कम हो जाएगा, लेस हो जाएगा, है ना, क्योंकि उसके जैसे ही वो बनेगा तो उसमें क्या शुरू हो जाएगा, हाइपर कॉन्जुगेशन शुरू हो जाएगा या रेजोनेंस शुरू हो जाएगा। हाँ तुरंत नीचे आ जाएगा, बिल्कुल सही है, है ना, ठीक है, अल्फा एच की वजह से हाइपर कॉन्जुगेशन आ जाएगा। ओके, मजा आ रहा है, है ना, ठीक है। Intermediate is real, we can separate it but not in the case of, yes intermediate real होते हैं। uh, एक बड़ा स्टेबल कंपाउंड होता है, मैं आपको बताता हूँ, आप लोगों ने ये पढ़ा होगा, ट्रोपिलियम कैटायन पढ़ा था, ट्रोपिलियम कैटायन ये पढ़ा था, ये वाला ये पढ़ा था, पढ़ा था। तो ऐसे करके सी एल माइनस ऐसे ये सॉल्ट बनता है, ये सॉल्ट एग्जिस्ट करता है, है ना, वन ऑफ द बेस्ट है ना, वन ऑफ द बेस्ट है ना, मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन होता है। तो ये हाँ सबसे ज़्यादा एरोमेटिक, बिल्कुल एरोमेटिकली स्टेबलाइज्ड है। तो ये सॉल्ट आपको मिल जाएगा, आप इसे अलग कर सकते हो, जैसे आप NaCl को अलग से देख सकते हो ना, वैसे आप इसको भी अलग से देख सकते हो, है ना। तो ये ये इंटरमीडिएट है कि नहीं है बोलो, है ना, इस तरीके से। तो ये क्या हो जाएगा, जो है ना, आप इस तरीके से इंटरमीडिएट का एग्जिस्टेंस हो जाएगा, है ना। फील आ गया सबको? मैंने काफी टाइम दे दिया आप लोगों को, इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक सब पढ़ा दी, बता दी, है ना, सारा कुछ दे दिया है। बोलो अब तो क्लियर है ना? अब तो गड़बड़ थ्योरेटिकल क्वेश्चन तो गड़बड़ नहीं करोगे ना, क्योंकि थ्योरेटिकल क्वेश्चन में असली टेस्टिंग होती है स्टूडेंट का। न्यूमेरिकल में तो क्या होता है, न्यूमेरिकल में तो अगर आपने वैल्यू पुट किया और वैल्यू पुट करने के बाद क्या होगा, वैल्यू पुट करने के बाद आपका आंसर आया तो आप आंसर टिक करोगे, है ना, अदरवाइज आप टिक नहीं करते हो। तो लेकिन इसमें जो होता है उसमें क्या होगा, इसमें आपको पूरा क्लियर करना पड़ेगा। ये देखना, ये एक हो गया, ये नोट हो गया पीयूष, पहले ये बताओ ये नोट हो गया है, इधर कुछ नोट करना है, एस एन वन आपने Complex reaction में क्यों लिखा है? यस, एस एन वन रिएक्शन जो है ना वो कॉम्प्लेक्स ही तो है, दो स्टेप में हो रही है बेटा, दो स्टेप में हो रही है ना, दो स्टेप में हो रही है। Sir if rearrangement occurs then will there is be three step. हाँ, रीअरेंजमेंट होगा तो फिर थ्री स्टेप हो जाएगा, बिल्कुल सही आदत, बढ़ जाएंगे स्टेप्स। नया नया एक इंटरमीडिएट से दूसरा इंटरमीडिएट बनेगा, एक इंटरमीडिएट से दूसरा इंटरमीडिएट बनेगा, है ना, हो जाएगा। इसमें कुछ आपको लगता है कॉपी करने जैसा या आपने पहले पढ़ रखा है तो आप कर लो। ये तो पढ़ा होगा ना, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सब बताया गया होगा ना, ये सब उतना हुआ होगा ना, ये सब तो बताया, सॉल्वेंट वॉल्वेंट का इफेक्ट बताते हैं यार, ऐसा थोड़ी ना है, ये तो बताया होगा, हाँ बताया होगा, है ना, ठीक है, ये सब बताया जाता है। हम्म, थोड़ा लैंग्वेज अलग हो सकता है फिजिकल केमिस्ट्री के टीचर का, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के टीचर का अलग अलग हो सकता है, लैंग्वेज वाइज अलग हो सकता है, कॉन्सेप्ट वाइज तो सेम ही है, है ना। हाँ हाँ ठीक है, गुड, चलिए आगे बढ़ते हैं ना। ये हटा दूं, चलूं आगे, उधर जाऊं, वापस जाऊं अपने प्रिंट आउट पे, वापस जाऊं प्रिंट आउट पे, यस है ना, डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सेकंड पॉइंट पढ़ो आप लोग, सेकंड पॉइंट नोट करो, सेकंड पॉइंट नोट करो। For complex reaction each step, each step uh, of mechanism will having its own molecularity, but molecularity of net complex reaction will not be defined. ठीक है, Complex reaction का जो हर एक स्टेप होता है ना, उसका अपने मॉलिक्यूलरिटी डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल रिएक्शन का मॉलिक्यूलरिटी डिफाइन नहीं होता है, है ना, नेट रिएक्शन का मॉलिक्यूलरिटी डिफाइन नहीं होता है। ये बात अलग है कि फॉर द प्रैक्टिकल पर्पजेज हम लोग क्या कर लेते हैं, हाँ, बट एस एन वन में डिफाइंड है, वही मैं बोलने जा रहा था कि मोस्ट ऑफ द केसेस में जो RDS की जो मॉलिक्यूलरिटी होती है, जब मल्टी स्टेप रिएक्शन होती है, उसी की मॉलिक्यूलरिटी को ही हम लोग रिएक्शन की मॉलिक्यूलरिटी मान लेते हैं, है ना, RDS में, क्योंकि आपका जो एस एन वन रिएक्शन है, एस एन वन रिएक्शन का जो स्टेप वन है जहां पे वो कार्बोकैटायन बनता है, तो उसमें केवल अल्काइल हैलाइड ही इन्वॉल्व होता है, एक ही एक ही पार्टिकल ट्रांजिशन स्टेट पे पहुंचता है, है ना। इसीलिए हमने क्या बांध दिया था, उसको क्या बोल दिया था, RDS की मॉलिक्यूलरिटी ही क्या हो गई थी आदित्य, RDS की ही मॉलिक्यूलरिटी को हम लोग ओवरऑल रिएक्शन की मॉलिक्यूलरिटी मान लेते हैं। बट थ्योरी ये कहती है, थ्योरी ये कहती है कि ओवरऑल रिएक्शन का हमें मॉलिक्यूलरिटी डिफाइन नहीं करना चाहिए। अगर आप कहीं नहीं डिफाइन करना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं, कहीं कहीं डिफाइन नहीं भी करना है अपने को, समझ में आ गया है ना, ठीक है, इस तरीके से। तो एस एन वन रिएक्शन का जो नाम दिया गया है, एस एन वन रिएक्शन का जो नाम दिया गया है वो क्या नाम दिया गया है, हाँ, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन यूनिमॉलिक्यूलर। तो यूनिमॉलिक्यूलर इसलिए दिया है क्योंकि वो RDS उसका यूनिमॉलिक्यूलर है, इसलिए दिया गया है, है ना, ठीक है। अब मेरे ख्याल से हो गया होगा डाउट आपका क्लियर। तो सेकंड पॉइंट नोट कर लिया सब लोगों ने। हम लोग बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। क्या लिखा है, order, order of of complex reaction can be zero, fraction और whole number, even negative with respect to some species. तो Complex reaction का जो ऑर्डर हो सकता है वो क्या हो सकता है, वो जीरो भी हो सकता है, वो नेगेटिव भी हो सकता है। जो कोई स्टूडेंट पूछ रहा था ना सर कि वो जो जीरो हो गया था, है ना, एग्जाम में मॉलिकुलर टिक करेंगे या नहीं करेंगे, किसमें आदित्य, किसमें कह रहे हो आदित्य, मेरे को समझ में नहीं आया, किसमें एग्जाम में टिक करना है, समझ में मॉलिकुलर टिक करेंगे मतलब, हैंड रेज करो, क्या बोल रहे हो बताओ। एस एन वन की मॉलिकुलरिटी, हाँ वन करना है आपको, कोई दिक्कत नहीं है। जब हम लोग उसका नाम ही रख दिया है यूनिमॉलिक्यूलर तो वन टिक करना ना, क्या दिक्कत है, वन टिक कर लीजिएगा, कोई समस्या नहीं है, है ना। हम्म, आगे बढ़ते हैं। Order of complex can be, क्या लिखा है थर्ड पॉइंट में, order of a complex reaction can be zero, fraction और whole number, even negative with respect some species. तो ऑर्डर जो हो सकता है कुछ भी हो सकता है, है ना। एस एन टू की मॉलिक्यूलरिटी टू होगी, बिल्कुल आयुषी, एस एन टू की मॉलिक्यूलरिटी टू होगी क्योंकि ट्रांजिशन स्टेट बनाते समय अल्काइल हैलाइड और न्यूक्लियोफाइल दोनों इन्वॉल्व होते हैं। करेक्ट, इज इट करेक्ट? हाँ, सिंगल स्टेप में होता है, सिंगल स्टेप में होता है और, और क्या होता है कि टू सिंगल स्टेप में होगा और अल्काइल हैलाइड और ये दोनों होता है ना। थर्ड पॉइंट में है कि order of a complex can be zero, fraction, whole number और नेगेटिव, ऑर्डर कुछ भी हो सकता है ना। Complex reaction का ऑर्डर जीरो भी हो सकता है, Complex reaction का ऑर्डर वन भी हो सकता है, टू, नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, है ना। लेकिन क्या Elementary Reaction का ऑर्डर कभी जीरो हो सकता है क्या? हाँ हो सकता है क्या? Elementary Reaction का, Elementary Reaction का जो कोफिशिएंट होता है वही ऑर्डर होता है, तो रिएक्टेंट का कोफिशिएंट जीरो तो ही ना हो सकता है, रिएक्टेंट का कोफिशिएंट नेगेटिव भी नहीं हो सकता, रिएक्टेंट का कोफिशिएंट नेगेटिव भी नहीं हो सकता, है ना। तो क्या अगर मैं एक स्टेटमेंट आपको बोलता हूं, आप लोग बताइएगा, क्या हम ये कह सकते हैं कि zero order reaction is always a complex reaction?
क्या ये ये is a true statement? Zero order reaction, zero order reaction is क्या होगा, वो हमेशा क्या हो जाएगा, एक Complex reaction होगा, है ना। जीरो ऑर्डर रिएक्शन जो होगा वो हमेशा क्या होगा, एक Complex reaction होगा, है ना। कोई कह रहा है लिक्विड सॉलिड होगा तो, तो भी तब तो, तो तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, है ना। तो आप लोगों को जो है ना, तब भी आपको क्या करना है, तब भी वो जीरो ऑर्डर नहीं हो सकता है, है ना, डिपेंड तो करेगा मोल्स पे, ठीक है, इस तरीके से। But all complex may not be, हाँ बिल्कुल सही बात है कि कॉम्प्लेक्स जीरो ऑर्डर रिएक्शन जो है ना वो Complex reaction होगी, लेकिन सभी Complex reaction का ऑर्डर जीरो होगा ये किसने कहा? आप एस एन वन पढ़ते हैं ना, एस एन वन रिएक्शन का ऑर्डर क्या आता है, एस एन वन रिएक्शन का ऑर्डर क्या आता है, क्या आता है ऑर्डर? हाँ वन ही आता है, है ना, वन ही आता है ऑर्डर। मॉलिक्यूलरिटी भी वन आती है और ऑर्डर भी वन आता है, है ना, ठीक है, मॉलिक्यूलरिटी वन आता है, ऑर्डर भी बन जाता है, ठीक है। टू ए प्लस बी की मॉलिक्यूलरिटी डिफाइन नहीं होगी अगर टू ए प्लस बी से ज्यादा, जैसे है ना तीन से ज्यादा अगर आप लेके आते हैं हर्षित, तो फिर मॉलिक्यूलरिटी हम डिफाइन नहीं करेंगे। कोफिशिएंट का समेशन अगर तीन से ज्यादा हो गया तो फिर हम मॉलिक्यूलरिटी डिफाइन, वो डेफिनेटली क्या होगी हर्षित, वो डेफिनेटली एक Complex reaction होगी, ठीक है, है ना, इस तरीके से। ना हम लोग फोर्थ पॉइंट पढ़ते हैं, और फोर्थ पॉइंट क्या है कि order of order order of reaction और rate law of a reaction is calculated with the help of mechanism of the reaction, generally using rate determining step, ठीक है। Rate Determining Step क्या होता है, slowest step in the mechanism, है ना। ऑर्डर और rate law of a reaction is calculated with the help of mechanism of the reaction, generally using rate determining step it given, है ना, if given, या RDS क्या होता है, स्लोएस्ट स्टेप होता है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि जब आप ऑर्डर देखोगे किसी Complex reaction का, जब आप ऑर्डर देखोगे, है ना, किसी Complex reaction का जब आप ऑर्डर देखोगे तो ऑर्डर देखने के लिए आपको RDS देखना पड़ेगा। Complex reaction जब आप मल्टी स्टेप रिएक्शन पढ़ रहे हैं तो आपका पूरा का पूरा फोकस किसके ऊपर होगा, RDS के ऊपर में होगा। RDS ही मॉलिक्यूलरिटी डिसाइड करेगा, RDS से ही आपका ऑर्डर डिसाइड होगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। समझ में। RDS क्या होता है, जो सबसे स्लो स्टेप होगा, है ना। तो जैसे कोई आप कोई मशीन पे काम हो रहा है, मान लो चार पांच मशीन ऐसे लाइन से लगी हुई है, तो अब उस उनमें कोई प्रोडक्ट मान लो कोई पेन वैन बन रहा है, तो उसमें जो सबसे स्लो काम करने वाला आदमी होगा उसकी वजह से क्या होगा, वही प्रोडक्शन का रेट डिसाइड करेगा। अगर कोई आदमी स्लो काम कर रहा है तो फिर क्या होगा, पूरा प्रोडक्शन ही स्लो हो जाएगा, है ना, ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ते हैं।
तो फोर्थ पॉइंट क्लियर हो गया। फिफ्थ पॉइंट पढ़िए। फिफ्थ पॉइंट में क्या लिखा है कि rate law of reactant is always written in terms of concentration of reactant, product और catalyst, but never in terms of concentration of intermediate. तो जो रेट लॉ लिखते हो ना, आर बराबर करके लिखते थे नहीं, आर बराबर R equal to K times of concentration की पावर ऑर्डर, ये रेट लॉ जो लिखा करते थे हम लोग। तो ये जो रेट लॉ में जो कंसंट्रेशन आएगी उसमें रिएक्टेंट आ सकता है, उसमें प्रोडक्ट आ सकता है। इसका एग्जाम्पल मैंने दिया था, याद है वो ओजोन वाला एग्जाम्पल शुरुआत में दिया था ना, उसमें कैटलिस्ट आ सकता है। कैटलिस्ट में वाला एग्जाम्पल कहाँ कब आया था? हाँ कब आया था कैटलिस्ट वाला एग्जाम्पल? बोलो, कैटलिस्ट वाला एग्जाम्पल कब आया था? हाँ नहीं, हाँ कैटलिस्ट वाला एग्जाम्पल आया था, उसमें इस्ट्रिफिकेशन में आया था। और कब आया था, किसमें आया था? हम्म? हाँ इसमें आया था। और किसमें आया था? कैटलिस्ट, कैटलिस्ट और कैटलिस्ट पे और रेट डिपेंड करता था, हाइड्रोजनेशन। और किस पे आया था? हम्म? हाँ नहीं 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 नहीं, H two S O four याद नहीं है? H two S O four, lead chamber process याद है? लेड चैम्बर प्रोसेस में क्या था? एनओ जो था ना, एनओ, एनओ की कॉन्सेंट्रेशन जो है ना यूज की गई थी, याद है? हम्म? वो वाला। हाँ तो कैटलिस्ट भी आ सकता है, कैटलिस्ट भी आ सकता है। V two O five contact process में था, वो नहीं आता है, वो नहीं लिया जाता है ना। वो कैटलिस्ट होता है लेकिन वो Rate Determining Step में इन्वॉल्व नहीं होता है। जबकि लेड चैम्बर प्रोसेस में क्या होगा, है ना, नहीं कैटलिस्ट की बात नहीं कर रहा हूं मैं आयुषी, मैं बात कर रहा हूं कि कैटलिस्ट रेट लॉ में आए। कैटलिसिस में की मुझे दिक्कत नहीं है, मैं कह रहा हूं कैटलिस्ट की कॉन्सेंट्रेशन का यूज जो है ना रेट, रेट लॉ में आए, है ना। इस तरह प्रोडक्ट कैसे लिखेंगे, वहां आने वाला बेटा है ना, आने वाला है। The mechanism of any complex reaction is always written in terms of elementary steps. The molecularity of each step will be defined, but net molecularity of complex reaction has no meaning. तो ठीक है, ये तो पांचों पॉइंट हो गए। आप लोग इनमें देख लो, कुछ बचा है लिखने लायक तो बता दो, नहीं तो हम लोग आगे न्यूमेरिकल करते हैं। इस पे न्यूमेरिकल करेंगे, देख लो। हो गया। क्या कह रहा है आदित्य,
Sir S N one reaction में अगर रीअरेंजमेंट होगा तो फिर तीन ट्रांजिशन स्टेट भी हो सकते हैं।
क्या कह रहा है? एस एन वन रिएक्शन में
रीअरेंजमेंट होगा तो फिर तीन ट्रांजिशन स्टेट भी पॉसिबल है।
हाँ, एक, एक रीअरेंजमेंट का भी बन जाएगा ना, एक इंटरमीडिएट से दूसरे इंटरमीडिएट में जाओगे ना,
Yes sir.
हाँ तो जाएगा ना, एक और बनेगा ना, फिर इंटर नेक्स्ट स्टेप बनेगा।
Yes sir.
जितने स्टेप बनते जाएंगे उसके हिसाब से हर एक स्टेप का एक ट्रांजिशन स्टेट होगा, ऐसे समझ लो।
Yes sir.
जितने स्टेप में रिएक्शन होगी उतने स्टेप में जो होगा क्या हो जाएगा, वो रिएक्शन हो जाएगा।
Okay sir.
हाँ ठीक है। लास्ट स्टेप कौन सा, लास्ट स्टेप में क्या बताना है, लास्ट स्टेप एक बार और एक्सप्लेन। लास्ट में जो है ना, मैं ये कह रहा हूँ कि जब आप Elementary में जो लास्ट एग्जाम्पल है उसका ऑर्डर जीरो क्यों है? अरे वो Elementary का ऑर्डर नहीं है भाई, वो इसी कॉम्प्लेक्स का ऑर्डर है ना, कॉम्प्लेक्स का समृद्ध, वो कॉम्प्लेक्स का ऑर्डर है ना, Complex reaction बना के ऑर्डर दिया हुआ है वो, ठीक है, कॉम्प्लेक्स बना के। मैं ये कह रहा था यहाँ पे कि जो रिएक्टेंट होगा उस रिएक्टेंट में जो है ना वो क्या होगा, रेट लॉ जब आप लिखोगे उसमें रिएक्टेंट भी आ सकता है, प्रोडक्ट भी आ सकता है और कैटलिस्ट भी आ सकता है, दोनों आ सकते हैं, लेकिन इंटरमीडिएट नहीं आ सकता। इंटरमीडिएट को आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आ गया तो उसको एलिमिनेट करना पड़ेगा, आपको खत्म करना पड़ेगा, हाँ, rate law, final rate law आपको देते समय, ठीक है। कैसे, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो आप इसको, है ना, इस तरीके से क्वेश्चन है आपके सामने और आ, हम्म, जैसे ये क्वेश्चन था, इसमें ये क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। इसमें मैंने एक, एक रिएक्शन दे रखी है, टू ए प्लस बी करके रिएक्शन दी हुई है, है ना। और इस रिएक्शन का आपके पास जो RDS आएगा, समझो मेरी बात, जो RDS जब आता है तो RDS दो तरीके से आ सकता है आपके सामने, और वो ऐसे आ सकता है कि RDS में कोई इंटरमीडिएट इन्वॉल्व हो या ना हो, दो तरीके से आ सकता है ना, ठीक है, इस तरीके से, है ना, इस तरीके से हो जाएगा। Now two A plus three में क्या होगा, यहाँ पे प्रोडक्ट बनेगा। तो इसकी मैंने मैकेनिज्म दी हुई है। मैकेनिज्म में क्या लिखा है, टू ए प्लस, टू ए जो है ना वो सी में कन्वर्ट हो रहा है, और सी जो है ना वो स्लो स्टेप पे लिखा हुआ है ब्रैकेट में, है ना। और यहाँ पर आ, हाँ ये पूरा क्वेश्चन है, यहाँ तक पूरा क्वेश्चन है, यहाँ तक, इधर तक पूरा क्वेश्चन है, इतना दिया जाएगा आपको, है ना। आपको यहाँ पे प्रोडक्ट भी दिया जाएगा और आपको यहाँ पे दिया जाएगा, और यहाँ पे बी प्लस सी आपस में कंबाइन करके प्रोडक्ट बना रहे हैं, है ना, ये फास्ट लिखा हुआ है, है ना। तो अब ये स्टेप वन में क्या होगा, स्टेप वन में जो हमारा स्लो स्टेप है, यही हमारा RDS है। तो हमने क्या किया, हमने लिखा जो आर रेट लॉ लिखा वो हमने इसी के टर्म्स में लिख दिया। तो इसमें बी की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो गई, गायब हो गई, बी की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो गई, गायब हो गई, है ना। और इसका जो ऑर्डर आया वो कितना निकल के आया, टू निकल के आया, जबकि कोफिशिएंट का समेशन कितना निकल के आ रहा है, कोफिशिएंट का समेशन थ्री निकल के आ रहा है, है ना, और जबकि इसका ऑर्डर क्या निकल के आ रहा है, टू निकल के आ रहा है। तो ऑर्डर और कोफिशिएंट का समेशन बराबर होना जरूरी नहीं है इसमें, है ना, इस तरीके से। तो इसका ऑर्डर टू हो जाएगा। मॉलिक्यूलरिटी वैसे डिफाइन नहीं है, लेकिन अगर आप RDS की मॉलिक्यूलरिटी देखना चाहोगे तो वो टू आएगी, है ना, ठीक है, मॉलिक्यूलरिटी टू आएगी। बात समझ में आ रही है? ये एक ऐसा RDS था, आप अपनी कॉपी में लिख लो, है ना, यहाँ पर ये एक ऐसा RDS था, ये जो RDS है, ये वाला जो स्लो स्टेप था, RDS does not have, does not have, RDS does not have intermediate. अगर RDS में इंटरमीडिएट नहीं है तो बहुत अच्छी बात है। ये कैसे मालूम चला? अरे इस जो भी स्टेप्स होते हैं ना वो सिंगल स्टेप ही होते हैं देवेश, ये तो सिंगल स्टेप ही है ना बेटा। स्टेप वन स्टेप टू जितने भी होंगे सबको Elementary मानना पड़ेगा, है ना। नहीं मानोगे तो फिर तो ना करो, ये भी नहीं मानोगे वो भी नहीं मानोगे, सब नहीं मानोगे तो कैसे चलेगा, है ना, ठीक है। तो जो हमारे जो हमारे स्टेप जिन जो जिन स्टेप को मिला के आप मैकेनिज्म बना रहे हो उनको तो आपको सिंगल स्टेप मानना ही पड़ेगा ना, ठीक है, इस तरीके से। ये इसका जो ये ये जो है ना, ये आपका सिंगल स्टेप है, ये RDS है, ये सिंगल स्टेप है, ये Elementary Reaction है। तो Elementary Reaction का जो कोफिशिएंट होगा वही क्या हो जाएगा? हाँ, किसने पूछा? अंशुल। Elementary स्टेप का जो कोफिशिएंट होगा वो क्या बन जाएगा? ऑर्डर बन जाएगा ना। तो फिर यही तो उसका कोफिशिएंट कितना लिखा हुआ है? हाँ, टू लिखा हुआ है, तो टू लिखा हुआ है तो वही क्या हुआ, ये ऑर्डर बन जाए, इसीलिए पावर टू आ गई है। इसमें ट्रांजिशन स्टेट, दो ट्रांजिशन स्टेट आएंगी भावेश, एक स्टेप वन की ट्रांजिशन स्टेट होगी, एक स्टेप टू की ट्रांजिशन स्टेट होगी, और यहाँ पे जो सी है वो इंटरमीडिएट है भावेश। यहाँ पे दो दो ट्रांजिशन स्टेट होंगी, एक स्टेप वन का एक स्टेप टू का, है ना। और यहाँ पर जो आ, ये बनेगा आ, मतलब आ, जो इंटरमीडिएट होगा वही होगा, है ना, है ना। एस एन वन कुछ बता, उस समय कुछ बता रहा हूँ, पता नहीं क्या बताया होगा उस समय, याद नहीं, पहले का लिखा हुआ है ना, हटा दो उसको, पहले का लिखा हुआ कुछ बता, किसी ने कुछ पूछा होगा तो बता दिया होगा। नहीं, के वन के टू को इक्वल होना जरूरी नहीं है। नहीं, इंटरमीडिएट RDS में, RDS में इंटरमीडिएट सी आ रहा है, लेकिन वो जब लिखते समय जो है ना, अच्छा किसी ने ये पूछा है मेरे से, क्वेश्चन अच्छा है, ओके।
अब शुरुआत से करते हैं आपके सामने ना। मैं ये कह रहा हूं आपसे क्वेश्चन में मैं ऐसा कुछ बोलूंगा आपको, मैं ये बोलूंगा find rate law and order of given reaction with the help of given mechanism. तो रिएक्शन थी two A plus B giving product, ये आपकी रिएक्शन थी, ये मेन रिएक्शन है, ये मेन रिएक्शन ऐसे दी जाएगी। अब इसकी मैकेनिज्म मैं बना रहा हूं, तो ये दो स्टेप मैकेनिज्म मैं इसकी बना देता हूं, है ना। तो मैंने क्या लिखा, टू ए प्लस से टी सी बना दिया, रेट कांस्टेंट के वन ले लिया और इसके ब्रैकेट में मैंने स्लो दिया। ये मैं खुद लिख के दूंगा, एग्जामिनर आपको लिख के देगा, आप चिंता मत करिए। स्टेप टू में क्या लिखा मैंने, स्टेप टू में मैंने लिखा B plus C equal to product और इसके ब्रैकेट में हमने आपको लिखा फास्ट। इतना आपको दिया जाएगा, क्लियर है, इतना आपको दिया जाएगा। अब आप सबसे पहले क्या लिखोगे, आप सबसे पहले किस पे आपका फोकस जाएगा कि यार मेरे को रेट लॉ लिखना है। ये एक Complex reaction है, मल्टी स्टेप रिएक्शन है ना, चैट मैंने ओपन कर दी है ना, ठीक है, उस तरीके से। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर आ, सबसे पहला काम आप क्या करोगे, सबसे पहला काम आप देखोगे कि मल्टी स्टेप रिएक्शन है, तो मल्टी स्टेप रिएक्शन का जो रेट लॉ लिखा जाता है वो किससे लिखा जाता है, RDS से लिखा जाता है। के फॉर सेकेंड रिएक्शन आप के टू लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, वो तो दिया, के टू लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, के टू लिख दो, है ना। हाँ, तो सबसे पहले आप RDS आइडेंटिफाई को, भाई आपका RDS कौन सा स्टेप होगा, स्लो स्टेप होगा।
है ना, इस तरीके से तो ये हो जाएगा। ओके, तो अब RDS, RDS कितने स्टेप की रिएक्शन है, एक स्टेप की या दो स्टेप की या तीन स्टेप की, कितने स्टेप की रिएक्शन है? एक स्टेप की रिएक्शन है, तो सिंगल स्टेप है। तो RDS को Elementary मानोगे या नहीं मानोगे? RDS को Elementary मानोगे कि नहीं मानोगे? मानेंगे। तो RDS का जो कोफिशिएंट होगा वो क्या बन जाएगा? हाँ, कोफिशिएंट क्या बन जाएगा? ऑर्डर बन जाएगा। तो बस इसी से आप रेट लॉ लिख देना, इसी से आपको रेट लॉ, रेट लॉ लिखना है, इसी से रेट लॉ लिखना है, ठीक है, इसी से रेट लॉ लिखना है। तो आर बराबर क्या होगा? आर बराबर के टाइम्स ऑफ कॉन्सेंट्रेशन की पावर ऑर्डर, है ना। नहीं कोई बात नहीं, तो नहीं समझ में आया जरूरत है ना, हर चीज समझने की जरूरत नहीं है बेटा, है ना। तो कॉन्सेंट्रेशन की पावर क्या हो जाएगा? आर बर, रेट आर बराबर क्या होगा? के टाइम्स ऑफ कॉन्सेंट्रेशन की पावर क्या हो जाएगा? ऑर्डर, यही होता है। तो आर को आर रहने दो, के की जगह क्या आ जाएगा? के वन, है ना, के वन आ जाएगा। ओके, और इसको जो कोफिशिएंट है वो क्या हो जाएगा? वो टू हो जाएगा। ये जो कोफिशिएंट है वही इसका क्या बन जाएगा? ऑर्डर बन जाएगा। हाँ, अगर स्लो और फास्ट की जगह पे अगर वो ग्राफ दे देगा आ, तो भी, तो भी कोई समस्या नहीं है, उससे कर लेना। तो क्वेश्चन बनाने का तरीका है। हाँ, अब किसी को अब किसी को समस्या ये आ रही है, अंशुल वर्मा, इनको समस्या सी के साथ आ रही है। सी एक इंटरमीडिएट है, सी एक इंटरमीडिएट है, समझ गए। लेकिन भाई जो पहले, जो पहला स्टेप है ना, पहला स्टेप में जो रेट लिखोगे, रेट जो डिपेंड करता है किस पे डिपेंड करता है? रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन पे या प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन पे? किसी भी रिएक्शन का रेट किस पे डिपेंड करता है? रिएक्टेंट की कॉन्सेंट, कौन सी, कौन सी कॉन्सेंट्रेशन पर? रिएक्टेंट की कौन सी कॉन्सेंट्रेशन पर? हाँ, रिएक्टेंट की कौन सी कॉन्सेंट्रेशन पर? बची हुई कॉन्सेंट्रेशन, बहुत ही बढ़िया, है ना, बहुत ही बढ़िया। रिएक्टेंट की बची हुई कॉन्सेंट्रेशन पर जो है ना वो बनता है, ठीक है। तो अगर आपने वास्तव में सारा कुछ सोच, मतलब अगर पढ़ा है, देखा है, तो ऐसा हो नहीं सकता कि मतलब आपको कोई फेल कर दे काइनेटिक्स के क्वेश्चंस में, है ना। जो भी मैंने पढ़ाया है वो सरवाइव करेगा, है ना, गारंटी है उस चीज की, है ना, अगर आपने सबको ध्यान से सुना है तो। इस तरीके से क्या होगा, ये आपका रेट लॉ आ गया। इस रेट लॉ में बी गायब है, इस रेट लॉ में बी गायब है, है ना। हाँ, इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट फॉर्म होने से जो है ना रिएक्शन स्लो हो गई, बिल्कुल सही है। स्लो स्टेप वाले में इंटरमीडिएट बन रहा है तो स्लो हो गई है। तो आर बराबर के टाइम्स ऑफ, तो यहाँ पे बी नहीं है, जबकि जबकि आपके रिएक्टेंट में बी है, है ना, रिएक्टेंट में बी है, तो आपको देखने को मिल गया कि यार ए के रिस्पेक्ट में तो सेकेंड ऑर्डर आ रहा है, लेकिन बी के रिस्पेक्ट में जीरो ऑर्डर आ रहा है। तो जो पहले मैंने ऊपर लिखा था, ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे पढ़ो आपने, आपने अभी यहाँ पढ़ा था कि जो ये पढ़ा ना था आपने कि order of a complex reaction can be zero, fraction, whole number और even negative with respect to some species. पढ़ा था अभी आपने? हाँ पढ़ा। तो देखो बी के रिस्पेक्ट में जीरो आ गया कि नहीं आ गया? बी के रिस्पेक्ट में जीरो आ गया कि नहीं आ गया? आ गया ना। तो इस तरीके से आप इसको समझेंगे, है ना, इस तरीके से आप इसको समझेंगे। बात समझ में आ रही है, है ना। तो आ, मैं ये मैं ये कह रहा था कि अपन ने ये वाला जो केस पढ़ा है, ये अपना एक तरह से केस जो है, ये वाला जो केस पढ़ा है, इसमें क्या हो रहा है, ये जो केस वन है एक तरह से आप लिख देना केस वन लिख देना और इसमें लिख देना RDS, RDS does not have intermediate, does not have intermediate, है ना। मेरे पास जगह नहीं है, मैंने जस्ट मैनेज कर दी है, आप लोग नोट कर लीजिएगा अपनी जगह पे ना, ठीक है। यस बिल्कुल प्रिया, है ना, RDS के का ही रेट लॉ आपको कंसीडर करना है, RDS का रेट लॉ ही आपको कंसीडर करना है पूरे रेट लॉ को लिखने के लिए। मॉलिक्यूलरिटी कैसे निकला था इससे पहले? हाँ, मॉलिक्यूलरिटी अगर आप क्वेश्चन में पूछेंगे तो या तो आप लिखेंगे मॉलिक्यूलरिटी नॉट डिफाइंड। सुनो मेरी बात, अगर इस क्वेश्चन में ये लिखा गया है, या तो आप लिखोगे मॉलिक्यूलरिटी नॉट डिफाइंड, है ना, लेकिन अगर ऑप्शन में नॉट डिफाइंड जैसा कोई कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है तो फिर डेफिनेटली मॉलिक्यूलरिटी का जो आंसर लिखोगे फिर कितना लिखोगे, फिर आप जो RDS की जो मॉलिक्यूलरिटी थी, है ना, RDS की जो मॉलिक्यूलरिटी है वही आपका आंसर होगा फिर। और RDS की मॉलिक्यूलरिटी कितनी है यहाँ पे, कितनी होगी, टू होगी। तो यहाँ पे यहाँ पे ऑर्डर भी कितना आएगा बोलो, यहाँ पे ऑर्डर भी टू आ रहा होगा, आएगा ही टू। ऑर्डर टू आ रहा है नहीं आ रहा है बोलो? ओवरऑल ऑर्डर क्या आ रहा है रिएक्शन का? हाँ, ओवरऑल ऑर्डर क्या आ रहा है, टू आ रहा है, है ना, है ना। तो अभी बताता हूं, मैंने जो सी लिखा है उसके बारे में बताता हूं, है ना। तो ऑर्डर जो है ना, ऑर्डर, अरे यार सी के पीछे क्यों पड़े हुए, मैं कह रहा हूं, मैं बार बार लिख रहा हूं RDS does not have intermediate. अरे बेवकूफी है तुम लोगों की यार, जब जब मल्टी स्टेप में रिएक्शन होगी तो इंटरमीडिएट तो आएगा ही आएगा ना, लेकिन इंटरमीडिएट जो है ना रेट लॉ का पार्ट नहीं बनना चाहिए।
समझे? अगर मल्टी स्टेप की रिएक्शन है तो ये तो बेवकूफ़ी है कि इंटरमीडिएट नहीं आएगा। मल्टी स्टेप में हमेशा इंटरमीडिएट, अगर मल्टी स्टेप की रिएक्शन है, एक से ज्यादा स्टेप में रिएक्शन होगा तो इंटरमीडिएट तो डेफिनेटली होगा वहां पे। लेकिन इंटरमीडिएट रेट लॉ के एक्सप्रेशन में अपीयर नहीं हो रहा है। जब आर बराबर लिख रहे हो ना तो उसमें सी नहीं आ रहा है, जब आर बराबर लिख रहे हो तो उसमें सी नहीं आ रहा है, समझे? अभी रुक जाओ दो मिनट, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऑर्डर क्या होगा, ऑर्डर टू होगा और मॉलिक्यूलरिटी कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। मेरे ख्याल समझ में आ गया ना सब लोगों को? ठीक है, ये चीज समझ में आ गई होगी। अब नेक्स्ट कुछ एग्जाम्पल करो, अपने आप और समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल में ये जो रेड पेन से लिखा हुआ है, इतना इतना ही लिख लो केवल, ये वाला पार्ट लिख लो, मैं सॉल्व बाद में करूंगा इसको, है ना। इतना ये लिख लो जो रेड पेन से लिखा हुआ है, है ना, सॉल्व एग्जाम्पल है ये। और एक मिनट रुकना, मैं इसको बता देता हूँ तुमको कहाँ तक लिखना है, वहां तक लिख लेना केवल, यहाँ तक लिखना केवल क्वेश्चन ये जो है ना, यहाँ तक लिखना, ये बस इतना ही लिखना, इतना लिख लो बस, केवल इतना, बस ये लिखो, बाकी सॉल्व मैं करूंगा। ये लिख लो आप, है ना। अगर अगर नहीं दिख रहा हो तो मैं दोबारा लिख देता हूँ इसको, देखने में दिक्कत आ रही हो तो। ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, टू ओ थ्री से थ्री ओ टू, और जो मैकेनिज्म है, मैकेनिज्म में मैकेनिज्म में लिखा गया है ओ थ्री से K one K two O three plus O, है ना। फिर O plus O three giving you K three two O two, यहाँ स्लो लिखा हुआ है, यहाँ पे फास्ट इक्विलिब्रियम लिखा हुआ है। इतना ही लिखना, ये क्वेश्चन है बस आपका ना, रेट लॉ बताना है, रेट लॉ बताना है। क्वेश्चन नोट हो गया, क्वेश्चन नोट हो गया, ठीक है। मॉलिक्यूलरिटी आरडी RDS से ही देखेंगे ना, मॉलिक्यूलरिटी RDS से ही देखेंगे, है ना।
तो हमारा जो क्वेश्चन था है ना, नाउ नाउ हम लोग अब एक अब आपको हेडिंग दे रहे हैं और वो हेडिंग है K one K two rate constant है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट नहीं है। K one K two rate constant है। अब मैं जो क्वेश्चन कराने जा रहा हूं जिसमें कि RDS have intermediate, case two है ये, ये आपका केस टू है, RDS हैव इंटरमीडिएट है ना। तो उसमें RDS हैव इंटरमीडिएट में तो आप लोग आ, एक मिनट था, क्या था क्वेश्चन यार, एक मिनट रुकना, फिर से वापस जाता हूँ। Two O three that will give you three O two है ना, थ्री ओ टू। इसका स्टेप वन जो था, स्टेप वन था O three plus O giving two O two, नहीं O three is giving you, यहाँ लिखा हुआ है फास्ट इक्विलिब्रियम और O three plus sorry O three plus O two O two, ये स्लो लिखा हुआ है, ठीक है। हाँ इंटरमीडिएट होगा तो कम से कम दो स्टेप की रिएक्शन होगी, बिल्कुल आयुषी। तो ये आपके सामने है। अब आप बताओ इसमें स्लो स्टेप कौन सा है, स्टेप वन या step two? Step two slow step है। तो अब आप है ना समझ लेना जिनको नहीं समझ में आया था इंटरमीडिएट के बारे में, है ना, ठीक है। Complex reaction का ऑर्डर डिफाइन होगा ना, क्या दिक्कत है, डिफाइन करेंगे ना, RDS से डिफाइन कर देंगे तुषार, RDS से डिफाइन कर देंगे ना, क्या दिक्कत है, RDS से कर देंगे। तो अब इसमें क्या होगा, अब आप जब स्लो स्टेप से जब आप इससे इसी लिखोगे ना, आर आर बराबर क्या लिखो, बराबर क्या लिखोगे, आर बराबर बोलो, आर बराबर क्या लिखोगे, K three times of O three का कॉन्सेंट्रेशन और ओ का कॉन्सेंट्रेशन। अब जो रेट लॉ लिखा है ना, जो आर का जो एक्सप्रेशन है, रेट का जो एक्सप्रेशन है ना, उसमें ये इंटरमीडिएट आ गया, ये तुम्हारे लिए समस्या है, ये इंटरमीडिएट आ गया, ये चीज कह रहा था मैं, ये इंटरमीडिएट की कॉन्सेंट्रेशन के फॉर्म में नहीं लिख सकते हो, आया समझ में नहीं आया? इसमें नहीं लिख सकते हो आप, तो आपको क्या करना पड़ेगा, है ना, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ओ की कॉन्सेंट्रेशन हटानी पड़ेगी, है ना, आपको ओ की कॉन्सेंट्रेशन क्या करनी पड़ेगी, हटानी पड़ेगी। जीरो क्यों कर दे इसका ऑर्डर, कैसे जीरो हो जाएगा, कोफिशिएंट जीरो कैसे होगा बेटा अभिमान, है ना, पावर जीरो क्यों कर दें भाई, तो पावर जीरो का मतलब है यहाँ कोफिशिएंट जीरो हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है ना यार, यहाँ पे यहाँ कोफिशिएंट जीरो कैसे ला दूं मैं, ठीक है, इस तरीके से। तो ओ को आपको हटाना पड़ेगा, है ना, ओ को आपको हटाना पड़ेगा, है ना, ओ को आपको हटाना पड़ेगा। ओ कैसे हटेगा, ओ हटेगा स्टेप वन से, है ना, नहीं ऐड नहीं कर सकते, मैकेनिज्म देने के मैकेनिज्म जैसा दिया गया है उसी पे काम करना पड़ेगा आपको, ऐड वैड नहीं तो फिर क्या फायदा होगा, ऐड करके जब एक ही स्टेप का बनाना तो फिर क्या करोगे, जब ऐड करके सिंगल स्टेप में ही काम करना तो फिर क्या फायदा मैकेनिज्म पे काम करने का, है ना। तो स्टेप वन में क्या कह रहा है, फास्ट इक्विलिब्रियम, मतलब यहाँ बहुत जल्दी इक्विलिब्रियम क्रिएट हो जाएगा और उस वजह उसके बाद ये जाके क्या होगा, ये जो इंटरमीडिएट है ये जाके आगे कंज्यूम होना स्टार्ट करेगा। तो हम मान लेते हैं कि ऑलमोस्ट पहले वाले में क्या है, इक्विलिब्रियम आ गया, तो इसको इक्वेशन नंबर वन डाल दो और जो पहला रिएक्शन है उसमें क्या करो, के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होता है बोलो, वो होता है के एफ अपॉन के बी, तो क्या हो जाएगा बोलो, के वन अपॉन के टू हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, ओ टू कॉन्सेंट्रेशन और O concentration divide by O three concentration, ठीक है, इस तरीके से। नाउ ओ का जो कॉन्सेंट्रेशन आएगा वो क्या आ जाएगा, वो आएगा K one upon K two O three concentration divide by O two concentration, ये आ जाएगा। अब ये जो ओ की कॉन्सेंट्रेशन आई है, ये वाली जो ओ की कॉन्सेंट्रेशन है, इसको उठा के, इसको उठा के क्या करो, यहाँ पुट कर दो ये वाली जगह पे, ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आया नहीं आया बोलो, ठीक है। तो आर बराबर, आर बराबर K three times of O three concentration into K one upon K two O three concentration divide by O two concentration, ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये that become K one K three divide by K two और ये हो जाएगा ओ थ्री कॉन्सेंट्रेशन का होल स्क्वायर और ओ टू की कॉन्सेंट्रेशन की पावर माइनस वन। तो ये रिएक्टेंट आ गया, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है, है ना, क्या था रिएक्टेंट कौन था इसमें, हाँ ठीक है, ये सही है, ये रिएक्टेंट है आपका। तो रिएक्टेंट कॉन्सेंट्रेशन आ सकती है, प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेशन रेट लॉ में लिखी आर के एक्सप्रेशन में आ सकती है, लेकिन इंटरमीडिएट नहीं आ सकता, है ना। हाँ तो आ गया ना, निगेटिव ऑर्डर भी आ गया, देखो निगेटिव ऑर्डर भी आ गया। कुछ लोगों को बड़ी परेशानी होती थी, है ना, मतलब कितनी बार मैंने बोला क्लास में, कि मैं सबसे लास्ट में बताऊंगा, सबसे लास्ट में बताऊंगा कि प्रोडक्ट कैसे आएगा। बहुत लोगों ने पूछा, मेरे बार बार पूछते थे प्रोडक्ट कैसे आएगा, लो आ गया आपके सामने प्रोडक्ट कैसे आ गया। और प्रोडक्ट क्यों आया, क्योंकि जो जिस यहाँ पे आपने जो एक के एक स्टेप का इन्वॉल्वमेंट लिया है, आपने स्टेप वन का इन्वॉल्वमेंट लिया है RDS निकालते समय, लिया है या नहीं लिया है? हम्म, और वो स्टेप वन जो है ना रिवर्सिबल है, तो रिवर्सिबल होने की वजह से इसने प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन को इन्वॉल्वमेंट दिखा दिया आपको। तो मैकेनिज्म में जब भी है ना, मैकेनिज्म में जब भी क्या होगा है ना, मैकेनिज्म में जब भी K one K two, K one by K two, हाँ क्या लिखा, के वन के टू उल्टा हो गया है शायद, के वन के टू उल्टा हो गया क्या, ओ थ्री टू, नहीं सही तो है, के वन के साथ के थ्री मल्टीप्लाई होगा, के टू सही लिखा हुआ है, सही तो लिखा हुआ है, है ना। तो ये सारी चीजें हैं इस तरीके से। ये मैं कह रहा था बार बार, जो इनको जिसको इंटरमीडिएट वाली बात नहीं समझ में आ रही थी उसको भी अब समझ में आ गई होगी, है ना। इस तरीके से ओ थ्री जो है ना वो न्यूमरेटर में है और ये हाँ तो पिछले जो पिछला जो एग्जाम्पल था, पिछले एग्जाम्पल में जब आपने RDS लिखा तो उसमें ऐसा कोई सब्सटेंस नहीं था जिसे आपको एलिमिनेट करने की जरूरत थी पिछले एग्जाम्पल में अंशुल, इसलिए वो एक ही एक ही बार में लिख गया। अगर यहाँ पे ऐसा कोई चीज होती जिसको एलिमिनेट करना होता तो मुझे कुछ और लगाना पड़ता, इसमें कोई इंटरमीडिएट नहीं आ रहा है ना, ये तो रिएक्टेंट था ना, ठीक है, इस तरीके से। तो concentration of O three numerator में ही तो है रखा हुआ है। ओम भाई क्या दिक्कत है, ओम क्या प्रॉब्लम है बोलो।
नो सर, वो हमने जो के इक्विलिब्रियम वाली रिएक्शन लिखी है तो के वन फॉरवर्ड का इक्विलि मतलब रेट कांस्टेंट है, तो सर कंसंट्रेशन ऑफ O3 ऊपर में आना चाहिए ना O3 के रिस्पेक्ट में, तो O3 reactant है K1 के अगर लिख रहे हैं हम तो K1।
बेवकूफी क्यों कर रहे हो यार, product concentration upon reactant concentration होता है ना इक्विलिब्रियम कांस्टेंट,
अच्छा सॉरी सर, वो वैसे लिख रहे थे, सॉरी सर,
है ना।
वो सॉरी सर।
हम्म हाँ बिल्कुल सही बात है पीयूष। अगर अगर रिएक्टेंट अगर आरडी मतलब रेट लॉ आर के एक्सप्रेशन में, ये जो आर का जो एक्सप्रेशन है इसमें अगर इंटरमीडिएट आएगा तो उसको रिमूव करना पड़ेगा, है ना। इसमें कोई अगर इसमें कैटलिस्ट आ जाएगा तो रिमूव नहीं करना पड़ेगा, रिएक्टेंट आएगा तो रिमूव नहीं करना पड़ेगा, प्रोडक्ट आएगा तो रिमूव नहीं करना पड़ेगा, इंटरमीडिएट आएगा तो उसे एलिमिनेट करना पड़ेगा। ये मेन मेन है। आ रहा है बात समझ में, है ना, इस तरीके से, ठीक है। चलो ना हम लोग बात कर लेते हैं अब concept of negative activation energy का, है ना। एक कॉन्सेप्ट था, लिखो heading, concept of negative activation energy.
आपको ये नोट्स चाहिए हो तो मैं भेज दूंगा, अगर ये चाहिए हो, मैंने जो पढ़ाए थे। So concept of negative activation energy में आप ये लिखिए जरा, concept of negative activation energy में, है ना, ये लिखो आप, ऑक्सीडेशन ऑफ नाइट्रिक ऑक्साइड लिखो जरा कॉपी में, oxidation of nitric oxide, oxidation of nitric oxide लिख लिया आपने, two N O plus O two will giving you two N O two लिख लिया। मैकेनिज्म लिखो स्टेप वन में, two N O equal to K F upon K B, N O two का होल, एन ओ का होल स्क्वायर, एन ओ टू मत लिखना, ये फास्ट इक्विलिब्रियम लिखा हुआ है। स्टेप सेकंड में एन ओ का होल स्क्वायर प्लस ओ टू लिख के टू एन ओ टू लिखा है, स्लो लिखा हुआ है, लिख लिया। हम्म यहाँ पे ये जब इसका आप RDS लिखोगे तो यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ सा लिख रहा है, जब इसका आप RDS लिखोगे तो क्या होगा बोलो, एनओ की कॉन्सेंट्रेशन जो है ना, एनओ की कॉन्सेंट्रेशन का होल स्क्वायर, ये लिखोगे, हम्म ये लिखोगे नहीं लिखोगे बोलो, क्या RDS step number two RDS है या नहीं है, इसी से RDS होगा गवर्न बोलो। हाँ अरे यार जल्दी लिखो यार, ऑक्सीडेशन ऑफ नाइट्रिक ऑक्साइड लिखो, concept of negative activation energy, अभी भी हेडिंग नहीं लिख पाए, concept of negative activation energy है ना, नेगेटिव एक्टिवेशन एनर्जी का कॉन्सेप्ट पूछा था ना तुम लोगों ने कि सर बताओ कहाँ होगी, वही बता रहा हूँ। तो ये बहुत बड़ा फेमस एग्जाम्पल है, है ना, बहुत बहुत सारी एमएससी किताबों में दे रखा है ऑक्सीडेशन ऑफ नाइट्रिक ऑक्साइड, यही सबसे फेमस एग्जाम्पल है नेगेटिव एक्टिवेशन एनर्जी का, है ना, ठीक है। कहाँ चला गया यार, ये हम्म, तो ये हो जाएगा। अब इसमें इंटरमीडिएट कौन है, इसमें इंटरमीडिएट कौन है, इसमें इंटरमीडिएट कौन है, एनओ का होल स्क्वायर, एनओ का होल स्क्वायर, वो कहाँ से एलिमिनेट होगा, वो कहाँ से एलिमिनेट होगा, कहाँ से एलिमिनेट होगा, पहले स्टेप से, तो उसको एलिमिनेट करो, है ना। कैसे, वही के, के इक्विलिब्रियम से, है ना, उसी के इक्विलिब्रियम से लिखो, ये लिख लिया, है ना। अब के इक्विलिब्रियम से क्या होगा, के इक्विलिब्रियम से के एफ अपॉन के बी होगा, तो प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट आएगा। प्रोडक्ट क्या आएगा, एनओ का ये आएगा और एनओ ये आएगा, तो यहाँ से प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन निकाल लेना, आ जाएगा। यहाँ तक कर लो, यहाँ तक ये कर लो, अब ये लिख लो, यहाँ तक नोट हो गया, ये नोट हो गया, यहाँ तक इक्वेशन नंबर वन तक नोट हो गया सबका। इसमें कोई डाउट तो आएगा नहीं क्योंकि ये मैं पहले बता ही दिया हूँ। अब मैंने क्या किया है, अब मैंने ये लिखा है रेट बराबर के टाइम्स ऑफ कॉन्सेंट्रेशन की पावर ऑर्डर, इसको मैंने कंपेयर किया, तो कंपेयर किया तो मेरा कैपिटल के किसके बराबर आ जाएगा, बोलो, इसके बराबर आ जाएगा। कैपिटल के जो है ना, इसके K one equal to K F upon K B, इसके बराबर आ जाएगा। आ जाएगा नहीं आ जाएगा? हम्म, आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, कैपिटल के को, के जो होगा, कैपिटल के जो होगा, मैं सो बोलूँगा, बताना सुनना, कैपिटल के ओवरऑल रिएक्शन का रेट कांस्टेंट है। I repeat, capital K overall reaction का रेट कांस्टेंट है। के वन क्या है, के वन पहले स्टेप का, के वन क्या है, के वन दूसरे स्टेप का रेट कांस्टेंट है। के एफ और के बी इस ये वाले फास्ट इक्विलिब्रियम वाले स्टेप के रेट कांस्टेंट है। तो इससे हमने क्या किया, ओवरऑल का रेट कांस्टेंट निकाल के लाए। तो ओवरऑल का जब रेट कांस्टेंट निकाल के लाए तो इससे जब हमने कंपेयर किया, देखो यहाँ पे हमने, यहाँ पे हमने के वन लिखा हुआ है, ये हमने के एफ लिखा हुआ है, ये हमने के बी लिखा हुआ है, फील आ रहा है, है ना। के वन लिखा हुआ है, के एफ लिखा हुआ है, के बी लिखा हुआ है, और उसके बाद ये जो अरेंजमेंट किया उससे एक्टिवेशन एनर्जी को कंपेयर किया तो ये निकल के आ रही है एक्टिवेशन एनर्जी। आ रही बात समझ में? एक्टिवेशन एनर्जी इस तरीके से ये निकल के आ रही है। तो ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है कि ई वन ई, ऐसा हो सकता है, मैं ब्लू पेन से लिख रहा हूं, ऐसा हो सकता है कि ई वन और ई ए एफ का जो समेशन होगा वो कम हो सकता है किससे, ई ए बी से। तो ओवरऑल रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ओवरऑल एक्टिवेशन एनर्जी की नेगेटिव वैल्यू कैसी, नेगेटिव हो जाएगी। और नेगेटिव हो जाएगी तो क्या होगा, है ना, यहाँ पे ऑक्सीडेशन ऑफ नाइट्रिक ऑक्साइड की एक्टिव वास्तव में नेगेटिव आती है। और मैं बता दूं आपको, क्योंकि ये देखा जाता है कि टेम्परेचर बढ़ाने पर rate of oxidation will decrease, decrease होता है यार, ये रियलिटी है इसकी कि टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या हो जाता है, इसका रेट कम हो जाता है। और आप वो इस ऐसे ही एक्सप्लेन कर सकते हो इसको, और आप इसको इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो, है ना, एक्टिवेशन एनर्जी को, नेगेटिव को, ठीक है। ओम बताओ क्या हुआ,
नो सर, वो पहले ही हाथ खड़ा रहेगा, मैं लोअर
ठीक है, तो ये समझ में आ गया है ना। ग्राफ नहीं बनेगा, ग्राफ नहीं बनेगा, ग्राफ अलग अलग स्टेप का आएगा। ओवरऑल रिएक्शन नेगेटिव आई आयुष, आयुष पहला स्टेप मैं ये नहीं कह रहा हूं E one positive numerical value है, E A F positive numerical value है, E A B positive numerical value है। तो ग्राफ जैसे बनते हैं वो तो वैसे ही बनेंगे जैसे आप बनाते आए हैं, क्योंकि वैल्यूज तो सारी पॉजिटिव ही हैं, लेकिन जो ओवरऑल रिएक्शन की जो वैल्यू है ना वो नेगेटिव आ गई है, समझा? नेगेटिव एक्ट नहीं, ऐसा नहीं है, नेगेटिव एक्टिवेशन एनर्जी है तो अपने आप ही प्रोडक्ट में कर, नहीं ऐसा नहीं होगा, है ना। ठीक है, ठीक है, थैंक यू ईशान बताने के लिए ना, टाइम हो गया, thank you, thank you very much, है ना। ओवरऑल रिएक्शन कैसे आया एक बार बता दीजिए प्लीज। ओवरऑल रिएक्शन जो है ना, इसको कंपेयर करोगे ना, ये जो एक्टिवेशन एनर्जी है ना, ये वाली, ये वाली जो एक्टिवेशन एनर्जी ये वाली है, ये दिख रही है आपको, है ना, ये वाला जो है ना, ब्लू पेन से करता हूँ मार्क, ये जो है ना, इसको इससे कंपेयर किया गया, इससे, इससे कंपेयर कर गया, ठीक है। हाँ, तो ये, ये जो है ना ई वन प्लस इन दोनों का समेशन जो होगा वो छोटा पड़ जाएगा, इससे कब छोटा पड़ जाएगा तो ये हो जाएगा। चैप्टर कब खत्म होगा? खत्म ही हो गया तुम्हारे लिए, तो तुम्हारे जैसे लोगों के लिए खत्म ही हो गया, चिंता नहीं करो, पढ़ते ही क्यों।
है ना। मैं ये समझा रहा था, ये समझा रहा था कि E1 और ई ए एफ जो है ना वो क्या होगा, इन दोनों को ऐड करने के बाद है ना जो वैल्यू आएगी, ऐसा हो सकता है इन दोनों का जो समेशन है वो 100 आ जाए और ई ए बी का जो वैल्यू है वो माइनस वो 150 हो, तो जब आप इनको करोगे तो माइनस करके माइनस फिफ्टी आ जाएगा, ऐसा कुछ होगा। ये एक्सपेरिमेंटल है क्या? एक्सपेरिमेंटल नहीं है। क्यों नहीं हो सकता? E one plus E F less than E A B क्यों नहीं हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता है? बैकवर्ड रिएक्शन, आप इसे हाईली एंडोथर्मिक रिएक्शन बना दो तो बैकवर्ड रिएक्शन का एक्टिवेशन एनर्जी की वैल्यू काफी ज्यादा आ जाएगी, तो क्यों नहीं हो सकता है? हो सकता है सोनाली, है ना, हो सकता है, हाँ ठीक है, इस तरीके से रहेगा। इसीलिए क्या होता है कि इसका रेट ऑफ, है ना, हाँ हाँ नोट नहीं कर पाए तो नोट कर लो, है ना। इंटरमीडिएट कैसे पहचानेंगे? इंटरमीडिएट पहचानने का तरीका, जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के अलावा जो चीज वहां दिखाई देगी वो इंटरमीडिएट, वो इंटरमीडिएट होगा, है ना, ठीक है, है ना, इस तरीके से होगा। Rate of oxidation, nitric oxide का रेट ऑफ ऑक्सीडेशन जो होगा वो डिक्रीज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ये खत्म कर रहा हूँ। अब आप जो है ना सीट डिस्कशन के लिए मैं क्लासेस अलग से लगा दूंगा, तो आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। एंड don't, कोचिंग जो है ना वो सेल्फ मोटिवेटेड स्टूडेंट का काम होता है, है ना। जैसे जो लोग स्कूल में पढ़ाई करते हैं ना, तो पढ़ाई तो सभी करते हैं। जैसे मान लो, अ, क्रिकेट खेलना है, बैडमिंटन कुछ भी खेलना है, तो वो तो सभी लोग खेलते हैं, है ना, खेल सकते हैं। लेकिन उसमें एक स्पेसिफिक जो है ना, अ, स्टेज पे पहुंचना है, अगर अच्छी स्टेज पे पहुंचना है तो वो आपका खुद का मोटिवेशन होता है। So do not wait for the, uh, teachers, या मेरे लिए वेट मत किया करो कि मैं, अ, होमवर्क दूंगा नहीं दूंगा, ये सब चीज़ें वो पहले से आप बाकी खुद से करिए, ठीक है।
ठीक है, खुद से करिए, वेट वेट मत करो। Coaching is self motivated student का काम है, जो खुद ही सेल्फ मोटिवेटेड है, ठीक है। बाकी धक्का मार जो लोग हैं उनका कुछ होने वाला नहीं है, और ये रियलिटी है। जितनी जल्दी जितनी जल्दी समझ जाओ उतना, दो तरीके समझ सकते हो, आगे जाके ठोकर लगेगी तब समझोगे या पहले समझ जाओ। और जो जो कोच होते हैं उनको लॉलीपॉप नहीं देना चाहिए स्टूडेंट को, है ना, उनको सीधा सीधा बताना चाहिए कि this is the reality, है ना, ठीक है। कोई भी आर्मी ऑफिसर जो होता है वो अपने सोल्जर्स को ये नहीं बताता है कि जब आप बॉर्डर पे जाओगे तो वहाँ पे आपको फूल बरसाए जाएंगे, है ना। सब वो सभी यही बताते हैं कि वहाँ गोलियां ही चलेंगी, है ना। E1 और AF कभी नहीं, क्यों नहीं हो सकता? ऐसा हो सकता है ना, ऐसा हो सकता है ना, ऐसा भी हो सकता है कि E1 plus EAF की वैल्यू जो है ना वो बड़ी भी हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती है, क्यों नहीं हो सकता, ऐसा भी हो सकता है। जब ऐसा होगा तो जो ओवरऑल रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी है वो कैसी होगी, वो पॉजिटिव होगी। तो ये तो आप बहुत सारे केसेस पढ़े हैं आपने, है ना। हाँ, तो पढ़ा देंगे, जो चीज जो सेक्शन नहीं पढ़ा है उसको पढ़ा दिया जाएगा, है ना, जो सेक्शन नहीं पढ़ा है उसको पढ़ा दिया जाएगा। आप लोग इंटरेस्ट लूज कर देते हो, मैं देखता हूँ, मतलब जो है ना थोड़ा सा टफ वाले पोर्शन पे जाता हूँ ना तो इंटर मतलब लूज ही इंटरेस्ट ही लूज कर देते हो आप लोग, है ना। जरा सा भी अच्छे लेवल पे जैसे ही जाने की कोशिश करता हूँ तो मोटिवेशन ही। RDS is elementary है ना, ग्राफिकली देख सकते हैं, क्या दिक्कत है, बिल्कुल देख सकते हैं ग्राफिकली, सब कुछ पॉसिबल है ना, ठीक है। थोड़ा सा ही अच्छे लेवल ये सब बता, जैसे मतलब इंटरेस्ट जैसे नीचे जो है ना इंटरेस्ट ही नहीं किया ना, ठीक। चलो कर लेना आप जो करना हो, ठीक है। नहीं मुझे पता नहीं, मुझे समझ में ही नहीं आता कि।